Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. चलिए my dear students, आप सभी के लिए 8th class कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अपलोड कर देता हूँ आंसर्स तेलुगु सेकंड लैंग्वेज के लिए। SA-2 के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं आप सभी का सिलेबस भी हो गया होगा। कुछ वेरी इंपॉर्टेंट आंसर्स, ये लेसन है आपका, ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया है, పాప పలుకులు ये लेसन है। इस लेसन में से आपको मैं अपलोड कर रहा हूँ कुछ इंपॉर्टेंट आंसर्स। देखिए, మీకు ఏ పువ్వు అంటే ఇష్టం, आपको कौन सा फ्लावर ज़्यादा पसंद है? तो यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट्स लिखे गए हैं। నాకు గులాబీ పువ్వు అంటే ఇష్టం, मुझको गुलाबी फ्लावर, गुलाब का फ्लावर बहुत पसंद है। గులాబీ పువ్వు చాలా మెత్తగా అందంగా ఉంటుంది। गुलाब का फ्लावर बहुत ही नरम और खूबसूरत होता है। గులాబీ తెలుపు, ఎరుపు, పసుపు, నీలం వంటి రకరకాల రంగులు ఉంటాయి। गुलाब के फूल में वाइट, लाल, येलो, नीलम వంటి बहुत सारे कलरफुल फ्लावर्स होते हैं। గులాబీ నీరు చర్మానికి కాంతినిస్తుంది। गुलाब का पानी भी हमारे स्किन को रोशनी देता है। గులాబీలను ఇష్టపడిన వారు ఉండరు। गुलाब के फ्लावर को पसंद करने नहीं वाले कोई भी नहीं रहते, मतलब नहीं पसंद है कोई भी नहीं रहते। మంచి తలంపులు అంటే ఏమిటి? अच्छे थॉट्स का मतलब क्या है? మంచి ఆలోచనలను మంచి తలంపులు అంటారు। अच्छी सोच को ही हम अच्छे थॉट्स कहते हैं। ఇతరులకు మంచి చేయడం అందరికీ గౌరవ గౌరవించడం। दूसरों को अच्छा करने का मतलब है कि सबकी रेस्पेक्ट हम लोग करना। ఉన్నత స్థాయికి ఎదుకో ఎదగాలనుకోవడం, ऊंचे मुकाम पर पहुंचना समझना। తన పనులు తానే చేసుకోవాలనుకోవడం, अपना काम खुद कर लेना हम लोग सोचना। మంచి పనులను చేయాలనుకోవడం వంటి అన్ని మంచి తలంపులే। अच्छे काम हम जो करना सोचते हैं, इसका मतलब यह है कि हमारे पास अच्छे थॉट्स है बोलकर बोलना। ये अवंसा सोमसुंदर के बारे में आपको लिखना है, या ऐसा भी दे सकता है, या పాప పలుకులు పాఠ్య కవి గురించి రాయండి ऐसे भी दे सकता है। तो కవి పేరు इनका नाम है अवंसा सोमसुंदर। जन्मस्थल में पैदा हुए తూర్పు గోదావరి జిల్లా శంకరవరం గ్రామం में। इन्होंने लिखे सब बुक्स है वज्रायुधम, कहाड़ी, गोदावरी, जलप्रलयम, मेघरंजनी, मिणुगुरु। इनकी स्पेशलिटी है ये ना प्रमुख अभ्युदय कवि, एक बहुत मशहूर पोएट थे। उसके बाद మంచి లక్షణాలు ఎలా ఉంటాయి? अच्छे लक्षण किसको कहते हैं? మంచివారు దయాగుణం కలిగి ఉంటారు। अच्छे लोग हमेशा रहम दिल होते हैं। కష్టాల్లో ఉన్నవారికి సాయం చేస్తారు। मुसीबत में रहे वालों की मदद करते हैं। మంచి పనులు చేస్తారు। अच्छे काम भी करते हैं। వారి ఆలోచనలు మంచిగా ఉంటాయి। उनके सोच अच्छी होती है। వారి మాట తీరు బాగుంటుంది। वो लोग बात करने का तरीका भी बहुत अच्छा होता है। మంచి నడవడిని కలిగి ఉంటారు। अच्छी चाल चलन वाले होते हैं। అందరినీ గౌరవిస్తారు। ये आंसर्स फिल वक्त याद कीजिए। इसी तरह मैं अपलोड करते रहूँगा और बेहतर होगा कि आप एक बार लिख लेंगे, उसके बाद याद करेंगे तो आपको बेनिफिट हो जाएगा। वैसे तो ऑलरेडी अपलोडेड है, ग्रामर भी अपलोड करूंगा, निश्चित रहिए। SA-2 तक आपको प्रिपेयर मैं कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ। Best of luck all the students.